हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका YouTube channel study with tiger. दोस्तों, यदि आप इस चैनल पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस बेल आइकन, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहे। तो आइए हम आज आपको आगे क्वेश्चन बताएंगे, ठीक है, और देखते हैं कि कितना क्वेश्चन हो पाएगा, क्योंकि बहुत लंबी वीडियो नहीं बनानी चाहिए क्योंकि आदमी बोर होने लगता है, इसलिए आधे घंटे चालीस मिनट मान लीजिए आप पढ़ने में टाइम लगाएंगे, दोबारा देखेंगे प्ले, है ना, तो फिर आपको टाइम लगेगा। तो मैं जल्दी जल्दी बताने की कोशिश करता हूँ, ठीक है, और कुछ क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क भी दे दूँगा, ठीक है, तो वो आप देख लीजिएगा, कर लीजिएगा। तो यहाँ पे पहल, आज का पहला क्वेश्चन जो होगा ग्यारहवां, कल हम लोग दस तक पढ़ चुके थे, आज ग्यारहवां होगा। तो अंग्रेजी वर्णमाला में अंतिम लेकिन अंतिम से पहले अक्षर के बाईं ओर दसवां अक्षर के दाईं ओर अठारहवां अक्षर कौन सा होगा? अब देखिए, अंग्रेजी वर्णमाला में अंतिम लेकिन अंतिम से पहला, अब यहाँ से मान लीजिए यहाँ पे, ठीक है, हाँ यहाँ पे देखते हैं अंतिम से पहला मतलब यहाँ पे तो ए बी सी हो जाएगा और ये हो जाएगा एक्स वाई जेड, तो अंतिम ये होगा हमारा जेड, और अंतिम से पहला, अंतिम से पहला मतलब वाई, ठीक है, वाई। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, अंग्रेजी वर्णमाला में अंतिम लेकिन अंतिम से पहले अक्षर के बाईं ओर दसवां अक्षर। अब यहाँ से चलेंगे हम दसवां अक्षर, तो यहाँ पे मान लो जो ये दसवां, यहाँ से चलेंगे, यहाँ से नहीं चलना, दसवां अक्षर, ठीक है, के दाईं ओर आठवां अक्षर कौन सा होगा। अब यहाँ से हम दसवां चले और दसवें से फिर आठवां अक्षर, तो ये आठ माइनस कर दिए, मतलब इसमें हम क्या आ जाएगा, दूसरा अक्षर, तो डब्लू एक्स वाई जेड, तो यहाँ पे डब्लू एक्स वाई जेड, तो इसका मतलब दूसरा अक्षर कौन सा होगा यहाँ से, तो एक दो, तो ये हो जाएगा हमारा आंसर डब्लू। समझ में आ गया? तो यहाँ पे आंसर जो होगा वो हमारा डब्लू हो जाएगा। अब देखिए इसमें कह क्या रहा है, एक बार फिर से मैं आपको बता दे रहा हूँ। अंग्रेजी वर्णमाला में अंतिम लेकिन अंतिम से पहले अक्षर के बाईं ओर दसवां अक्षर के दाईं ओर आठवां अक्षर कौन सा होगा। अब यहाँ पे ये अंतिम है, अंतिम से, तो अंतिम से पहले अक्षर से हम गिन रहे हैं, इसी को हम अंतिम से गिनते तो ये दसवां था तो ग्यारहवां हो जाता, तो हम ग्यारह कर लेते और ग्यारह कर लेते, इसमें से हमको घटाना कितना था, आठ, तो बचता हमारा तीन, और तीन को मान लीजिए देखते भाई आठ बचता और उसमें से तीसरा अक्षर, ठीक है, तो अंतिम अक्षर होता उसका तीसरा अक्षर, तीसरा अक्षर बाएं तीसरा, तो पहला दूसरा तीसरा, तो डब्लू हो जाता हमारा आंसर, ठीक है। आइए देखते हैं हम अगला प्रश्न, ठीक है। ए से जेड की श्रृंखला में के, के दाएं से तीसरे अक्षर के बाएं से पांचवा अक्षर कौन सा है। अब मान लीजिए यहाँ पे श्रृंखला है ए बी सी डी, ठीक है, A B C X Y Z, तो यहाँ पे कह रहा है के, ए से जेड श्रृंखला में के के दाएं ओर, के मतलब क्या है इलेवन, ठीक है, के दाएं ओर से के के श्रृंखला में के दाएं से तीसरे अक्षर, के के दाएं से तीसरा अक्षर, तो इसका दाएं से तीसरा अक्षर, ठीक है, दाएं से तीसरे अक्षर के बाएं से पांचवा अक्षर, अब यहाँ जो होगा उसमें पांचवा अक्षर माइनस कर देंगे, ठीक है, बाएं बाएं पांचवा अक्षर कह रहा है, ठीक है, पांचवा अक्षर कौन सा होगा, तो यहाँ पे ग्यारह तीन चौदह और चौदह माइनस पाँच नौ, तो नाइन किसका होता है, आई का होता है, ठीक है, तो यहाँ पे आई जो होगा वो हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब अगला हम देखते हैं क्वेश्चन, ये बारहवां था, अब तेरहवां क्वेश्चन देखते हैं हम। जेड से ए की श्रृंखला में जे के बाईं ओर, अब जेड से ए की श्रृंखला की बात कर रहा है, तो यहाँ पे देखिए एक्स वाई जेड फिर बी सी बी ए, इस टाइप से बात कर रहा है, मतलब वो विपरीत श्रृंखला की बात कर रहा है, ठीक है, विपरीत क्रम की बात कर रहा है। जेड से ए की श्रृंखला में जे के बाईं ओर, अब यहाँ पे मान लीजिए जे है, ठीक है, जे के बाईं ओर के तीसरे अक्षर, जे के बाईं ओर, तो जे का टेन होता है इधर से, यदि सीधे क्रम की बात किया जाए तो जे का टेन होता है, और उल्टे क्रम में बात करेंगे तो सत्ताईस माइनस टेन मतलब सत्रह, तो ये सत्रह हो जाएगा, ठीक है, उल्टे क्रम में चलेंगे तो सत्रह हो जाएगा। तो जेड से ए की श्रृंखला में जे के बाईं ओर के तीसरे अक्षर, बाईं ओर, तो इसका बायां किधर होगा, इधर होगा, तो बाएं मतलब हम माइनस हो जाएगा, ठीक है, बाईं ओर बाईं ओर तीसरे अक्षर के दाईं ओर पांचवा अक्षर, तो दाईं ओर पांचवा अक्षर मतलब प्लस पाँच कर देंगे, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा क्या, कौन सा अक्षर आएगा देखिए, तो ते सत्रह और पाँच बाईस, और बाईस माइनस तीस उन्नीस, तो ये हो गया उन्नीस हमारा उल्टे क्रम में। तो सीधे क्रम में निकालेंगे तो सत्ताईस माइनस उन्नीस कितना हो जाएगा, नौ आठ सत्रह, तो आठ हो जाएगा। और आठ किसका होता है प्लेस वैल्यू, तो आठ जो होगा वो हमारा एच का होगा, ठीक है, एच आठ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर होगा आठ एच। यदि एच की वैल्यू निकालनी हो तो ये आठ के आकार का होता है, इसलिए आठ इसका याद रखना पड़ेगा, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। तो आइए अगला प्रश्न देखते हैं। यदि अंग्रेजी वर्णमाला की विपरीत क्रम में लिखा जाए तो बाएं से बारहवें अक्षर के दाईं ओर छठवां सातवां अक्षर कौन सा होगा। अब विपरीत क्रम की बात कर रहा है, विपरीत क्रम में जब हम लिखेंगे किसी चीज़ को तो हम पहले सीधे क्रम में निकाल लेते हैं, फिर उसको सत्ताईस में से घटा देंगे तो हमारा विपरीत क्रम निकल आएगा। तो ठीक है, तो मान लीजिए हम क्या कहेंगे, पहले यहाँ से देखते हैं, बाएँ से बारहवां, तो बाएँ से मतलब इधर से हम चलेंगे, ये हमारा बायां होगा, ये हमारा दाहिना होगा, तो बाएँ से बारहवां मतलब बारह हम लिख लेंगे, ठीक है, के दाएँ ओर सातवां, तो बाएँ से बारहवां के फिर दाएँ ओर चलना है तो हमारा क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो बारह प्लस सात बराबर उन्नीस हो जाएगा, ठीक है। और ये उन्नीस जो है उसको हम उल्टे क्रम में निकालेंगे तो सत्ताईस माइनस उन्नीस कर देंगे और ये हो जाएगा हमारा आठ। तो आठ किसका प्लेस वैल्यू होती है, एच की होती है। तो यहाँ पे आंसर जो निकल के आएगा एच, तो ये हो जाएगा हमारा एच, ठीक है। फिर आइए हम अगला प्रश्न देखते हैं, पंद्रहवां। यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो बाएं से पंद्रहवें अक्षर के दाईं ओर चौथा अक्षर कौन सा होगा। अब इसमें देखिए विपरीत क्रम की बात कर रहा है तो विपरीत क्रम हम बाद में निकालेंगे, पहले हम निकालेंगे बाएं से पंद्रहवां अक्षर। तो हमारा बाएं से जब चलेंगे तो पंद्रहवां अक्षर लिख लेंगे, पंद्रहवां, फिर के दाईं ओर, जब दाईं ओर बढ़ेंगे तो फिर हम आगे ऐड कर देंगे, तो ये पंद्रह और चार उन्नीस, और उसके बाद हम उल्टा क्रम निकाल लेंगे। उल्टा क्रम निकालने के लिए सत्ताईस माइनस उन्नीस बराबर आठ, आठ किसकी प्लेस वैल्यू होती है, एच की, तो एच हमारा क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अब आइए हम अगला प्रश्न देखते हैं।
अब यहाँ पे देखिए, यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो विपरीत क्रम वाला बाद में हम देखेंगे, ठीक है। तो दाएँ छोर से, अब दाएँ छोर से करना है, ठीक है। दाएँ छोर से पंद्रहवां अक्षर कौन सा होगा, दाएँ छोर से पंद्रहवां अक्षर कौन सा होगा। तो अब हम विपरीत क्रम में निकालेंगे और दाहिने छोर से निकालना है हमें, ठीक है। तो दाहिने छोर से पंद्रहवां अक्षर मतलब हम विपरीत क्रम का ही बताएंगे सीधे, ठीक है, क्योंकि हमें दाहिने छोर से निकालना है। तो उधर से जब चलेंगे तो पंद्रहवां अक्षर जो होगा वो सीधे क्रम का ही होगा, ठीक है। तो हमें इसमें विपरीत क्रम में उल्टा नहीं करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि हम जब बाएं से गिनते तब हमको करना पड़ता, लेकिन जब हम दाहिने से करेंगे तो विपरीत वाला तो वो सीधा हो जाएगा, सीधा क्रम, तो सीधा हमें करना ही नहीं है। तो मतलब पंद्रहवां अक्षर कौन सा होगा, तो वही होगा जो सीधे क्रम का पंद्रहवां अक्षर होगा। तो पंद्रहवां किसका वैल्यू होती है, वो ओ की होती है। तो यहाँ पे आंसर जो होगा वो ओ हो जाएगा हमारा सीधे सीधे। इसका आंसर तो आप बिना देखे लगा सकते हैं, इसका आंसर ओ। समझ में आ गया कि नहीं? सुनिए, जैसे अभी हम आपको बताए दे रहे हैं, ठीक है। देखो, अंग-, यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो विपरीत क्रम में मतलब एक्स वाई जेड लिखा जाए और सी बी ए यहाँ से लिखा जाए, और ये इधर से ना पूछ के इधर से पूछ रहा है, तो ये हमारा सीधा क्रम तो हुआ भाई। देखिए यहाँ से हम चलेंगे पंद्रहवां अक्षर, पंद्रहवां अक्षर, तो एक दो तीन डट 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 पंद्रहवां अक्षर, तो जो हम सीधे क्रम का पंद्रहवां अक्षर था वही होगा, तो ओ हो जाएगा हमारा आंसर, ठीक है। तो इसमें हमें कुछ नहीं करना पड़ा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो दाएं से ग्यारहवें अक्षर के दाईं ओर सातवां अक्षर होगा। अब देखिए यहाँ से हम चलेंगे तो यहाँ से हम क्या है, यहाँ से ग्यारह, दाएं छोर से ग्यारहवां अक्षर, तो ग्यारहवां, ठीक है, अक्षर के दाईं ओर सातवां अक्षर, तो के साई दाईं ओर सातवां मतलब इसमें से माइनस हो जाएगा सात, तो बचेगा चार, और चार किसका होता है, तो चार होता है डी का, तो ये हो जाएगा डी आंसर। क्यों? क्योंकि इसमें हमें उल्टा करने की ज़रूरत नहीं है। यदि यही बाएं अक्षर से होता तो हमारा उसमें से सत्ताईस माइनस कर देते, ठीक है, तो हमारा इधर से आ जाता चौथा।
तो यहाँ पे आइए हम अगला प्रश्न देखते हैं। यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो आपके दाएं छोर से नौवें अक्षर के बाईं ओर छठवां अक्षर कौन सा होगा। अब यहाँ पे देखिए विपरीत अंग्रेजी वर्णमाला के विपरीत क्रम की बात कर रहा है, तो विपरीत क्रम हम लिखेंगे तो मान लीजिए हम याद के लिए लिख देंगे, ठीक है, एक्स वाई जेड और सी बी ए, ये हमारा क्या हो जाएगा, विपरीत क्रम हो जाएगा, ठीक है। अब क्या कह रहा है, विपरीत क्रम में लिखा जाए तो आपके दाईं ओर से, तो दाईं ओर से मतलब सीधे क्रम की बात कर रहा है, ठीक है, तो दाईं ओर से नौवां, नौवें अक्षर के बाईं ओर, तो यहाँ से हम चलेंगे उसके बाईं ओर मतलब प्लस करेंगे, तो प्लस बाईं ओर छठवें अक्षर कौन सा होगा, नौवें अक्षर के बाईं ओर छठवां अक्षर, तो नौ छः पंद्रह हो जाएगा। और पंद्रह किसका होता है, तो ये सीधे क्रम की बात ही कर रहा है क्योंकि इधर से सीधा क्रम पड़ रहा है, तो हमें सीधा क्रम निकालना है और सीधे क्रम में हमें पता है पंद्रहवां अक्षर किसका होता है, तो ये होता है ओ का, तो यहाँ पे आंसर जो होगा हमारा ओ हो जाएगा, ठीक है। और देखिए ये क्वेश्चन एमपी पुलिस एग्जाम में 2016 में आ चुका है और कितनी जल्दी आपने सॉल्व कर लिया, ठीक है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए, ठीक है, विपरीत क्रम की बात कर रहा है, तो दाएं छोर से, अब देखिए जब दाएं छोर से बात करेगा तो ये हमेशा ही सीधा क्रम हो जाएगा, ठीक है, तो हमें लिखने की जरूरत नहीं है। यदि ये बाएं छोर की बात करता तब हमको उसमें 27 में से घटाना पड़ता, ठीक है, तो ये डायरेक्ट ही हमारा सीधा क्रम हो जा रहा है। तो अंग्रेजी वर्णमाला के विपरीत क्रम में लिखा जाए और दाएं छोर से, तो दाएं छोर से सातवां, ठीक है, सातवें अक्षर की बात कर रहा है, के बाईं ओर, तो जब बाईं ओर जब जाएंगे तो वहाँ प्लस हो जाएगा। दसवां अक्षर कौन सा होगा, तो दस सात सत्रह, तो ये सत्रह किसका होता है, तो सीधे क्रम में सत्रह जो वैल्यू होगी वो सीधे सीधे क्यू की होगी, ठीक है, क्यू की, तो क्यू हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए ये कि इसमें आया एसबीआई क्लर्क 2015 का ये प्रश्न था, ठीक है, आपने सॉल्व कर दिया। फिर आइए देखिए बीसवां, यदि अंग्रेजी वर्णमाला के प्रथम अर्धांश, अब प्रथम अर्धांश की बात कर रहा है, के अक्षरों को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो आपके दाईं ओर से उन्नीसवां अक्षर कौन सा होगा।
अब यहाँ पे थोड़ा प्रथम अर्धांश की बात कर रहा है, ठीक है। तो प्रथम अर्धांश कहाँ से कहाँ तक होता है? एक से तेरह तक होता है, एम तक होता है। और फिर तेरह से चौदह से छब्बीस जो होगा द्वितीय अर्धांश होगा, ठीक है। ये होता है हमारा प्रथम अर्धांश और द्वितीय अर्धांश। तो इसमें कह रहा है यदि अंग्रेजी वर्णमाला के प्रथम अर्धांश के अक्षरों को विपरीत क्रम में लिख दें, तो ये प्रथम अर्धांश के विपरीत क्रम में लिख दें, ठीक है। तो आपके दाईं ओर से उन्नीसवां अक्षर कौन सा होगा? अब इसकी देखिए, इसमें उन्नीसवां अक्षर मतलब हम दाएं ओर से यदि उन्नीसवां अक्षर करेंगे तो बाएं ओर से कौन सा अक्षर पड़ेगा ये, तो सत्ताईस माइनस उन्नीस कर देंगे तो ये आठवां अक्षर होगा। लेकिन ये आठवां अक्षर जो होगा वो सीधे क्रम का आठवां अक्षर होगा, समझिए बात। तो ये हमारा सीधे क्रम के आठवें अक्षर की बात कर रहा है, लेकिन इसमें कह दिया कि प्रथम अर्धांश को उल्टा लिखा जाएगा। तो जब ये उल्टा लिखा जाएगा तो उल्टे से हमें देखना पड़ेगा आठवां। तो यहाँ पे मान लीजिए यहाँ से देखेंगे, ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, तो यहाँ पे आएगा। टोटल हमारे पास तेरह है और आठ पाँच तेरह, ठीक है, तेरह, ठीक है। तो ये छठा अक्षर जो होगा वही होगा, क्योंकि चौदह में से घटेगा सीधे, क्योंकि टोटल हमारे पास तेरह है, वैल्यू तेरह है, तो आठवां अक्षर हमें निकालना है। तो जब उसकी वैल्यू निकालनी होगी तो उसमें से एक ऐड करके माइनस कर देते हैं, तो वो हमारा सीधा क्रम हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। तो हमें आठवां निकालना है इधर से, तो हम उल्टा निकालेंगे तो हमारा चौदह माइनस आठ कर देंगे तो हमारा छठा अक्षर हो जाएगा, और छठा अक्षर जो होगा वो एफ होगा। तो यहाँ पे आंसर जो निकल के आएगा हमारा वो एफ होगा, ठीक है। अब इसको मैं आपको समझाने के लिए मैंने उल्टा लिख भी दिया, ठीक है, प्रथम अर्धांश को उल्टा लिख दिया है, ठीक है। अब यहाँ तक हमारा निकल ही गया था, ठीक है, क्यों? क्योंकि सत अट्ठा आठवां निकालना था हमको, तो आठवां हमें यहाँ से निकालना था, तो यहाँ से देखेंगे आठवां कौन सा होगा, यहाँ से, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो यहाँ पे देखिए एफ आएगा, ठीक है। यहाँ पे हमारा जो निकल के आ रहा है वो आंसर क्या होगा, एफ होगा, ठीक है, समझ में आ गया। और इधर से उन्नीसवां हमको निकालना था, मान लो उन्नीसवां, तो यहाँ हमारा कितना हो गया था, तेरह हो ही गया था भाई। तेरह के बाद चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, तब भी हमारा एफ हो जाता सीधे, ठीक है। तो इसलिए मैंने आपको लिख के दिखा दिया कि यहाँ से आप आंसर आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है।
तो आज का ये क्वेश्चन जो है ट्वेंटी क्वेश्चन आज हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। कुछ क्वेश्चन मैं आपको दे दे रहा हूँ, वो आप होमवर्क में करिएगा, ठीक है। यहाँ पे आप इसका चाहे तो स्क्रीनशॉट वगैरह ले लीजिए। लास्ट में देखिए यहाँ पे दो क्वेश्चन है ये, ठीक है। वीडियो को पॉज कर लीजिएगा, उसके बाद आप इसका आंसर दीजिएगा, ठीक है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। जितना मन हो, जितना आपको पढ़ना हो उतना आप इसका आंसर देते रहिए, ठीक है। इसका भी दीजिएगा, वीडियो को पॉज कर। तो ये है आपका, देखिए इसको भी आपको करना है, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन आप करिएगा, ठीक है, घर से करिएगा, बाकी तो मैं लगवा ही दूंगा, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन बहुत हैं हमारे पास। लगभग आप मान के चलिए हमारे पास हैं इसमें हंड्रेड क्वेश्चन, ठीक है, नाइन्टी फाइव क्वेश्चन है। तो नाइन्टी फाइव क्वेश्चन को कराने में काफ़ी टाइम लगेगा, इसलिए जो आप लोग लगाइए और जो ना समझ में आए वो आप पूछते रहिए, ठीक है। बाकी तो मैं कोशिश करूँगा कम से कम फिफ्टी क्वेश्चन कराने का, ठीक है। तो अभी दो तीन वीडियो और मैं दे दूंगा, तो लगभग बीस बीस क्वेश्चन का मैं दस दस क्वेश्चन का बन पाएगा। तो चार से चार वीडियो, लगभग पाँच वीडियो तक मैं दे सकता हूँ इसमें। यदि आपको बुक ख़रीदना है तो बुक का नाम आप नोट कर लीजिए, ठीक है। ये आपकी देखिए यहाँ पे बुक जो है सामान्य बुद्धि का है, ठीक है। तो ये एस चंद्रा की बुक है, ठीक है। एग्ज़ाम सक्सेस सीरीज़, ठीक है, चतुर्थ संस्करण है, सामान्य बुद्धि एवं तर्क शक्ति परीक्षण, विजय शंकर श्रीवास्तव, ठीक है, ये है बुक। तो इस बुक को आप चाहें तो मार्केट से परचेज भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। यदि वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल और प्रेस बेल आइकन, जिससे लेटेस्ट नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहे। Thank you friends for watching my video. जय हिंद, जय भारत।